दोस्तों स्वागत है अपका दा एक्जाम पोर्टल में अभी हमारी छिट्टी चल रही है तो गाउं आया हुआ हूँ तो अभी मैं अपने बच्पन के स्कूल के पास सून तो मैं आपको दिखाऊंगा कि हम लोग किस स्कूल पढ़ते थे गाउं घर में कभी भी जो गाउं आ इसको पैकेट में बेशती हैं यह जो संस्क्रीती बिलुप्त होने कगार्प है हाला कि हम लोग खुद अंग्रेज हो गए हैं नहीं यूज करते हैं लेकिन कभी कभार घर आते हैं या तो यूज कर लिया करते हैं आप लोग भी कर सकते हैं बहुत हेल्दी और हाइजीन होता है मैं आपको अपना स्कूल दिखाता हूं यह हैं हम लोग के साथ विकास सर हम लोग बचपन के लंगोटिया यार इसकूल की हाला तब पहले से थोड़ी सी ठीक हो गई है यह है मिडिल स्कूल हमारे गाउं का अब थोड़ा सा ठीक हो गया पहले सब था नहीं अपिन पौध है और हरियाली थोड़ी सी पढ़ गई है इसकूल डेक सकते हैं यह वाला बिल्डिंग है यह वाला बिल्डिंग बंढ है गेट नहीं अंडर जाता है अभी नियम का पालन करना जरूरी है देखिए उधर से बच्चे कूट के उसमें क्रिकेट खेलने चल जाते हैं यह वाला से गुरु जी कहते थे एक राजनाथ माट साहिब थे वहां से यहां तक मूर्गा में बन के आना है टास्क नहीं करने पर वहां से उस कॉर्णल से बहुत मूर्गा बने हैं तब से मूर्गा खाने का अध्यत हो गया है साफ और स्वक्टपानी है प्रकिर्ति कह सकते इसको यहां से हम लोग आने से पहले क्रिकेट खेलते थे वाला हाइव दॉल है इसमें हम लोग क्रिकेट खेलते थे फिर घर जाने पहले यहां पर नहांके जाते थे तो यह वाला बोरिंग उस Não भी अभी भी है आगे भी रहेगा एह हनुमान जी का मंदिर है देखी यहां पर भी क्रिष्ण पूजा के लिए मूर्ती रखा गया होगा हम लोग खेल के आते थे तो बैठते थे वाला कल है जो बंध हो गया है इस मंदिर को अब देख सकते हैं यहां से हम लोग अड़ा हुआ करत अभी भी है आते हैं बड़ा शुकून सा मिलता है तो ठंड भी लगता है यहां पर इस पेंड के पास तूलसी का पौधा है यह वाला कल भी खराब हो गया है तूलसी का पौधा जपनाम गाउं का रोड है काफी बढ़िया है बन गया है एक फूर सा रोड तो एक ठोटा सा पूर था गाउं का अब भी आपको समय मिले तो अपने गाउं जाए घर जाए एंसेस्ट्रल प्लेस चलिए थैंक्यू